हेलो एवरीवन, आज हम करेंगे पाठ 3 नगर की सुंदरता। महाराज कृष्णदेव विजयनगर को अत्यधिक साफ सुथरा और सुंदर बनाना चाहते थे, इसलिए उन्होंने मंत्री को अपनी इच्छा से अवगत कराया, मतलब बताया। मंत्री महाराज का आदेश पाते ही विजयनगर को सजाने संवारने में लग गया। कुछ ही दिनों में वहां का नक्शा ही बदल गया। विजयनगर की सुंदरता का बखान दूर दूर तक होने लगा। सैलानियों का समूह, सैलानी मीन्स जो घूमने फिरने आते हैं, पर्यटक, सैलानियों का समूह उसकी सुंदरता को देखने के लिए उमड़ पड़ा। महाराज की खुशी का ठिकाना नहीं रहा। उन्होंने कहा, यदि विजयनगर की सुंदरता में किसी को कोई कमी दिखाई देती है तो वह अपना विचार व्यक्त कर सकता है, मतलब अपना विचार बता सकता है। दरबार में उपस्थित सभी लोगों ने एक स्वर में कहा, विजयनगर की सुंदरता का कोई जवाब नहीं है, हमें उसमें कोई कमी नहीं दिखाई देती। सभी ने विजयनगर की प्रशंसा की, किंतु तेनालीराम चुप बैठा रहा। उसे चुप देख राजपुरोहित ने महाराज से कहा, महाराज, तेनालीराम चुपचाप बैठा है, मुझे लगता है यह विजयनगर की सुंदरता से खुश नहीं है। यह सुनते ही महाराज ने तेनालीराम से सवाल किया, तेनालीराम, चारों ओर विजयनगर की सराहना सराहना हो रही है, मतलब तारीफ हो रही है। दरबार के सभी लोग यह सुनकर बहुत खुश हैं, लेकिन तुम गुमसुम क्यों हो? महाराज, विजयनगर की सुंदरता में कुछ कमी रह गई है, तेनालीराम ने चुप्पी तोड़ते हुए कहा। कैसी कमी? महाराज ने आश्चर्यचकित होकर पूछा, मतलब हैरान होकर पूछा। उस कमी को देखने के लिए आपको मेरे साथ नगर का भ्रमण करना पड़ेगा। भ्रमण यानी कि सैर। मंजूर है, लेकिन तुम यदि कमी को सिद्ध ना कर पाए तो तुम्हें मृत्यु दंड दिया जाएगा। सिद्ध मतलब प्रूफ नहीं कर पाए। मंजूर है महाराज। महाराज, तेनालीराम और कुछ दरबारी विजयनगर का भ्रमण करने निकले। महाराज की सवारी एक सुनसान इलाके से गुजर रही थी। जब वह बस्ती में पहुंचे तो लोग उनकी जय जयकार करने लगे, लेकिन जय जयकार करने वाले लोग मंत्रियों के चमचे थे। प्रजा में कोई उत्साह नहीं दिखाई दिया। उत्साह मतलब खुशी। महाराज और आगे बढ़ बढ़े तो अंधेरा ही अंधेरा था। वहाँ का माहौल बहुत गंदा हो गया था। विजयनगर की सुंदरता के चक्कर में बस्ती की साफ सफाई रोक दी गई थी। वहाँ के लोग तरह तरह की बीमारियों से ग्रस्त थे। प्रजा पर नए नए कर लगा दिए गए थे। कर मतलब टैक्स। प्रजा को दुखी देख महाराज का दिल रो पड़ा। महाराज ने दुखी नजरों से तेनालीराम को देखा। तेनालीराम ने अपनी बात को साबित करते हुए कहा कि अब पहले जैसी बात नहीं रही महाराज, प्रजा के हृदय में आपके प्रति घृणा पैदा हो गई है। विजयनगर को सुंदर बनाने में यही सबसे बड़ी कमी रह गई है। काश मंत्री लोग प्रजा की सुविधाओं पर ध्यान देते तो आज स्थिति ना उत्पन्न होती, मतलब आज ये समय ना पैदा होता।
तेनालीराम की बातों को सुनते ही महाराज ने तुरंत आदेश दिया कि प्रजा के सुंदर जीवन के बिना विजयनगर की सारी सुंदरता बेकार है। अतः बस्ती की गंदगी को साफ किया जाए, बीमारों का इलाज किया जाए और बढ़े हुए करों को वापस लिया जाए। महाराज के आदेश का तुरंत अमल यानी पालन में लाया गया। उसी दिन से वह तेनालीराम को बहुत अधिक मान सम्मान देने लगे। तो बच्चों, आपने देखा कि यह पाठ नगर की सुंदरता में यहाँ पे विजयनगर की बात की गई है, जहाँ के महाराज हैं कृष्णदेव। यह अपने नगर को बहुत ज़्यादा सुंदर और खूबसूरत चाहते हैं और वह ऐसा ही एक आदेश अपने मंत्री को देते हैं और यह आदेश पाकर मंत्री उसी काम में लग जाता है तो और नगर को सुंदर बनाने लगता है। जब नगर सुंदर हो जाता है तो उसका बखान जो है, उसकी जो तारीफ़ है दूर दूर तक होने लगती है। सैलानियाँ जो घूमने फिरने वाले लोग होते हैं, पर्यटक, उसकी सुंदरता को देखने के लिए चारों तरफ उमड़ने लगते हैं और महाराज इस बात से बहुत ज़्यादा खुश होते हैं और वो कहते हैं कि किसी को अगर कोई कमी नज़र आती है, अपने दरबार में कहते हैं कि किसी को कोई कमी नज़र आती है तो वो बेशक बोल सकता है। इस पर दरबार में बैठे सभी लोग एक ही स्वर, एक ही आवाज़ में कहते हैं कि नहीं, विजयनगर की सुंदरता में कोई कमी नहीं है। इसमें सभी ने विजयनगर की बहुत प्रशंसा की, पर तेनालीराम ने प्रशंसा नहीं की, बल्कि चुपचाप बैठा रहा। इस पर राजपुरोहित जी तेनालीराम को चुप बैठा देखते हैं तो कहते हैं कि तेनालीराम लगते हैं कि नगर की सुंदरता से खुश नहीं है। तो और फिर इससे महाराज भी तेनालीराम से सवाल करते हैं कि चारों तरफ तो विजयनगर की सुंदरता की बहुत तारीफ हो रही है, पर तुम लगता है सारे लोग बहुत खुश हैं, लेकिन तुम गुमसुम क्यों, तुम चुपचाप क्यों हो? महाराज इस पर तेनालीराम महाराज को उत्तर देते हैं कि महाराज, ये जो विजयनगर है इसकी सुंदरता में कुछ कमी रह गई है। कैसी कमी, महाराज पूछते हैं हैरान होकर, आश्चर्यचकित होकर। तो इस पर तेनालीराम कहते हैं कि इस कमी को जानने के लिए आपको मेरे संग पूरे नगर की सैर करनी पड़ेगी, पूरे नगर को जाकर देखना पड़ेगा अपनी आँखों से। तो इस पर राजा कहते हैं कि ठीक है, मंजूर है मुझे ये बात तुम्हारी, पर अगर तुमने ये बात को प्रूव नहीं किया कि कमी है तो तुम्हें मृत्यु दंड दी जाएगी, सजाए मौत। तो इस पर तेनालीराम उनकी यह बात मंजूर कर लेते हैं और महाराज तेनालीराम और कुछ दरबारी विजयनगर के भ्रमण को निकल पड़ते हैं।
थोड़ी दूर जाते हैं तो एक सुनसान रास्ता आता है, सुनसान इलाका आता है जहाँ कोई नहीं था। फिर वह बस्ती में पहुँचते हैं जहाँ पे महाराज की बहुत जय जयकार हो रही होती है। पर ये सारे जय जयकार करने वाले कौन थे? मंत्रियों के चमचे। वो आम नागरिक नहीं थे, आम जनता नहीं थी, और बल्कि आम जनता में तो कोई उत्साह भी नहीं नज़र आ रहा था, कोई खुशी भी नहीं, नहीं नज़र आ रही थी। और आगे बढ़ने पर देखें कि चारों तरफ तो अंधेरा ही अंधेरा है, वहाँ का माहौल बहुत गंदा हो गया क्योंकि बहुत समय से सफाई नहीं हुई है। ये विजयनगर की सुंदरता बढ़ाने के चक्कर में सफाई, साफ सफाई को नज़रअंदाज कर दिया गया है और इसके चलते लोग बहुत सी बीमारियों से ग्रस्त हो गए, उन्हें बहुत सारी बीमारियां हो गई हैं और नए नए टैक्स भी उन पर लगा लगा दिए गए हैं। इससे तो लोग बहुत ज़्यादा दुखी हैं। प्रजा को दुखी देखकर महाराज का भी रो पड़े, उनका दिल भी रो पड़ा। महाराज की दुखी नज़रों ने, महाराज ने दुखी नज़रों से तेनालीराम की तरफ देखा तो फिर तेनालीराम ने अपनी बात साबित की कि अब पहले जैसी बात नहीं रही महाराज की यहाँ के लोग सुखी और खुशहाल नहीं हैं, उनके मन में आपके लिए प्रेम प्यार नहीं है बल्कि घृणा नफरत पैदा हो गई है। विजयनगर को सुंदर बनाने के चक्कर में यहाँ पे ये सारी कमियाँ आ गई हैं। काश यहाँ पे मंत्री लोग इन लोगों की सुख सुविधाओं का ख्याल रखते तो असली सुंदरता वही होती। फिर महाराज जी ने अपने मंत्रियों को तुरंत आदेश दिया कि प्रजा को सुंदर जीवन देने की कोशिश की जाए, उन्हें उसे सही मायनों में सुंदर बनाया जाए, बस्ती की गंदगी साफ की जाए, बीमारियों का इलाज कराया जाए और बढ़े हुए जो कर है, टैक्स है, उन्हें वापस ले लिया जाए। और महाराज की इस तुरंत इस आदेश का अमल किया गया, पालन किया गया और इस चलते तेनालीराम का और भी ज़्यादा इज्जत आदर महाराज के नज़रों में बढ़ गया। ये तो अच्छा हुआ तेनालीराम ने सच का साथ दिया, वरना तो उस प्रजा के लोगों का ना जाने क्या होता। तो अब हम करेंगे पाठ अभ्यास। अब हम करेंगे इस पाठ का पाठ अभ्यास। अत्यधिक, बहुत ज़्यादा। सैलानी, घूमने फिरने का शौकीन। राजपुरोहित, राजा के धार्मिक कृत्य करने वाला। अमल, व्यवहार। अवगत, जानकारी। भ्रमण, घूमना। कर, शुल्क, टैक्स। सराहना, प्रशंसा। अब हम करेंगे इस पाठ के प्रश्न उत्तर। प्रश्न एक, महाराज कृष्णदेव क्या करना चाहते थे? उत्तर, महाराज कृष्णदेव विजयनगर को अत्यधिक साफ सुथरा और सुंदर बनाना चाहते थे। प्रश्न दो, सैलानियों का समूह क्यों उमड़ आया? उत्तर, सैलानियों का समूह विजयनगर की सुंदरता को देखने के लिए उमड़ आया।
प्रश्न तीन, राजा के पूछने पर तेनालीराम क्यों चुप रहे? उत्तर, तेनालीराम राजा के किए गए कार्यों से खुश नहीं थे, इसलिए वह चुप रहे। प्रश्न चार, कृष्णदेव ने कमी सिद्ध न करने पर क्या शर्त बताई? उत्तर, कमी सिद्ध न कर पाने पर कृष्णदेव ने तेनालीराम को मृत्युदंड देने की शर्त बताई। प्रश्न पाँच, जय जयकार करने वाले लोग कौन थे? उत्तर, जय जयकार करने वाले लोग मंत्रियों के चमचे थे। प्रश्न छः, बस्ती के लोगों की कैसी दशा थी? उत्तर, बस्ती के लोगों की दशा अच्छी नहीं थी। वह लोग तरह तरह की बीमारियों से ग्रस्त थे तथा चारों ओर गंदगी फैली हुई थी। प्रश्न पाँच सॉरी प्रश्न सात, प्रजा के सुंदर जीवन के लिए राजा ने क्या आदेश दिया? उत्तर, प्रजा के सुंदर जीवन के लिए राजा ने बस्ती को साफ करवाने, बीमारियों का इलाज करवाने और बढ़े हुए करों को वापस लेने का आदेश दिया। प्रश्न आठ, इस कहानी से क्या संदेश मिलता है? उत्तर, यह कहानी संदेश देती है कि श्रेष्ठ राजा वह है जो प्रजा के हितों का ध्यान रखे। असली सुंदरता प्रजा के खिले हुए चेहरे हैं। अब हम करेंगे विलोम शब्द। विलोम शब्द यानी कि उल्टे या ऑपोजिट वर्ड्स। राजा रंक, रंक मतलब गुलाम, दुखी सुखी, सुंदर कुरूप, अंधेरा उजाला, विजय पराजय, गंदगी सफाई, सम्मान अपमान, उपस्थित अनुपस्थित। अब हम करेंगे समान अर्थ, समानार्थक शब्द लिखो। समानार्थक मतलब सेम मीनिंग वाले शब्द। राजा Naresh, sorry just give me one second. तो हाँ, शुरू करते हैं वापस। राजा नरेश, जीवन जिंदगी, खुशी प्रसन्नता और सैलानी पर्यटक, मृत्यु मरण और प्रश्न सवाल। अब संज्ञा शब्द छांट कर लिखो। मुझे लगता है विजयनगर की सुंदरता से खुश नहीं है। यह विजयनगर की सुंदरता से खुश नहीं है। इसमें संज्ञा शब्द है विजयनगर, सुंदरता। तेनालीराम ने अपनी चुप्पी तोड़ते हुए कहा, तेनालीराम चुप, चुप्पी। महाराज की खुशी का ठिकाना ना रहा। महाराज और खुशी। प्रजा में कोई उत्साह नहीं दिखाई दिया। प्रजा और उत्साह, ये थे हमारे संज्ञा शब्द। और ये कौन से हैं ये भी हम आपको बताते हैं। यहाँ पे इन संज्ञा शब्दों का किस्म बताया गया है, जैसे विजयनगर हुआ व्यक्तिवाचक संज्ञा, सुंदरता हुआ भाववाचक संज्ञा। इसी तरह नंबर दो की भी जो संज्ञा है वो किस तरह की है, ये रहे।
नंबर तीन और चार इस तरह। अब हम करेंगे शब्द में से बने नए शब्द ढूंढकर निकलो, ढूंढकर लिखो। तेनालीराम से नाल, नाली, लीर और राम। इसी तरह महाराज से महा और राज, सुनसान से सुन और नस, चुपचाप से चुप और पाप, सरहाना से सर और हार, और राजपुरोहित से बना राज और हित, हित मतलब किसी का भला करना। इस तरह आप और भी शब्द इस तरह बनाकर लिख सकते हैं। अब हम करेंगे मुहावरों को वाक्य में प्रयोग करो। सबसे पहला, उमड़ पड़ना, जोश में आ जाना। नेता के आते ही जनता उन्हें देखने के लिए उमड़ पड़ी, सॉरी पड़ी। दिल रो पड़ना, अफसोस होना। भिखारी की दयनीय दशा देखकर मेरा दिल रो पड़ा। नंबर तीन, खुशी का ठिकाना ना रहना, बहुत खुश होना। परीक्षा में प्रथम आने का समाचार पाते ही मेरी खुशी का ठिकाना ना रहा। नंबर चार, एक स्वर में कहना, मिलकर कहना। सभी विद्यार्थियों ने मिलकर एक स्वर में कहा, हम नशा वृत्ति से दूर रहेंगे। नंबर पाँच, चुप्पी तोड़ना, मौन तोड़ना, बोलना। सभा में सभी चुपचाप शांत भाव से बैठे थे। संन्यासी जी ने चुप्पी तोड़ते हुए बोलना आरंभ किया। अब हम करेंगे विराम चिन्ह लगाओ। सबसे पहला, महाराज तेनालीराम चुपचाप बैठे हैं। इसमें विराम चिन्ह लगेंगे, डबल इन्वर्टेड कॉमा ओपन, फिर एक्सक्लेमेशन मार्क, फिर ये ये पूर्ण विराम और double inverted comma close. Number दो, कैसी कमी, महाराज ने हैरानी से पूछा। Double inverted comma open, question mark, double inverted comma close, महाराज ने हैरानी से पूछा, पूर्ण विराम। नंबर तीन, लेकिन तुम गुमसुम क्यों हो, क्वेश्चन मार्क। नंबर चार, काश, एक्सक्लेमेशन मार्क, मंत्री लोग प्रजा की सुविधाओं पर ध्यान देते, पूर्ण विराम। अब हम करेंगे अंतर समझो व वाक्यों में प्रयोग करो। एक जैसे शब्द दिए गए हैं पर इनके मतलब अलग अलग हैं। चमचा एक एक जगह उसे कहते जी चम्मच, मैं खाना चम्मच से खाता हूँ। दूसरा, चमचा चापलूसी करने वाला, राकेश तो साहब का चमचा है। नंबर दो, अमल नशा, अमल करना गंदी बात होती है। अमल काम, क्रिया या व्यवहार, मैं आपके विचारों पर अमल करूँगा। तीसरा, चक्कर, मोड़, घुमाव, पहाड़ी रास्ते चक्करदार होते हैं।
चक्कर, उलझन, मैं इस चक्कर में नहीं पड़ना चाहता। नंबर चार, नक्शा, रंग रूप, बनावट, उसके नए नक्श बहुत तीखे हैं। नक्शा, मानचित्र यानी कि मैप, मैं भारत का नक्शा बहुत सुंदर बनाता हूँ। तो बच्चों, ये था आपका पाठ। ये पाठ यहीं ख़त्म होता है। अगर आपको पसंद आया हो तो please like, share and subscribe. Thank you very much everyone. Bye bye.